Hello everyone, welcome to my channel logic Pathshala. Start करते हैं evs की एक और वीडियो जिसमें आज हम पढ़ेंगे प्रमुख वन्यजीव संस्थान और प्रमुख दिवस के बारे में भी जानेंगे। आज का जो टॉपिक है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा because देखिए ये चीज़ें आपको याद ही करनी पड़ेगी। मैं ऐसे नहीं कह सकती कि आपको यहाँ से कोई ट्रिक बता दूँ और आप याद कर लो। आप अपनी ट्रिक बना सकते हो अगर आप याद करना चाह रहे हो तो, बाकी इन चीज़ों की कोई ट्रिक नहीं होती है। और आपको मैं बहुत सारे संस्थान के बारे में नहीं बताऊँगी, सिर्फ और सिर्फ वही संस्थान जो एग्जाम में पूछे जाएंगे evs के, ठीक है। ऐसे तो बहुत सारे संस्थान होते हैं, बेकार है हम इतना टाइम वेस्ट करेंगे, तो आपको वो चीज़ पढ़िए जो एग्जाम में आ सकती हो। तो फिर ठीक है, स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो आज की। तो देखिए यहाँ पर एक तरफ आपको संस्थान के नाम दिए गए हैं और दूसरी तरफ उनका स्थान है कि भाई ये जो संस्थान है हमारा प्रमुख वन्यजीव संस्थान जो भी है सारे, ये कौन-कौन किस स्थान पर मौजूद है, आपसे यही पूछा जाएगा डायरेक्टली, ठीक है। फिर बिना देरी से स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। तो देखिए हमारा हम फर्स्ट संस्थान के बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट संस्थान है हमारा भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र। तो ये जो संस्थान है हमारा ये कहाँ पे है, ये कोलकाता में है। तो आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाएगा कि भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र जो है वो कहाँ पर है, तो आपको ऑप्शन में लगा के आना है कोलकाता, ठीक है। इसके बाद सेकंड आता है पारिस्थितिकी विज्ञान केंद्र कहाँ है, तो इसका ध्यान रखिएगा ये बेंगलुरु में है। थर्ड हमारा आता है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो कि कहाँ पर है, भोपाल में है। फोर्थ है Indian forest college. Indian forest college जो है वो देहरादून में है। तो आप लोग देहरादून गए भी होंगे, वहाँ पे आपने देखा होगा कि इंडियन फॉरेस्ट कॉलेज काफ़ी अच्छे से बना हुआ है, तो ध्यान रखिएगा। अगला आता है भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान जो है या फिर केंद्र बोल दीजिए, वो भी कहाँ पर है, देहरादून में ही है। नेक्स्ट आता है सिक्स्थ हमारा भारतीय वन्य जीव संस्थान जो है वो देहरादून में है ये भी। और काफ़ी ज़्यादा इन दोनों में से पूछे गए हैं कि भाई वन सर्वेक्षण केंद्र और वन्य जीव संस्थान दोनों में फ़र्क है, वो वन है और दूसरा वन्य जीव है, लेकिन दोनों के दोनों कहाँ पर है, देहरादून में ही है। नेक्स्ट आता है भारतीय वनस्पति उद्यान केंद्र जो है वो कोलकाता में है। इसके बाद आता है एट्थ हमारा, एट्थ में है सलीम अली पक्षी विज्ञान केंद्र। सलीम अली पक्षी विज्ञान केंद्र ये कोयम्बटूर में है और ये कोयम्बटूर पड़ता है तमिलनाडु राज्य में। नाइन्थ हमारे पास राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान जो कि कहाँ पे है, नागपुर में है, महाराष्ट्र में है। अगला आता है केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान, ये इज्जत नगर बरेली में पड़ता है, यूपी में। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि केंद्रीय पक्षी शोध संस्थान जो है वो कहाँ पर है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ये इज्जत नगर बरेली में है। इलेवेंथ में आता है भारत का सबसे विशाल संग्रहालय कहाँ पे है, संग्रहालय मतलब म्यूजियम पूछा गया है, तो ये कोलकाता में है और इसका नाम ही इंडियन म्यूजियम है, लेकिन जगह ध्यान रखना, जगह कोलकाता है, ओके।
अगला है ट्वेल्थ हमारा भारत का सबसे विशाल चिड़ियाघर कौन सा है? मतलब चिड़ियाघर का मतलब होता है ज़ू कौन सा है। तो ये हमने पहले भी पढ़ा है, जब हमने ज़ू के बारे में पढ़ा था। तो चिड़ियाघर जो है वो कहाँ पर है? जूलॉजिकल गार्डन अलीपुर कोलकाता में पड़ता है ये, इसको ध्यान में रखना है आपको। नेक्स्ट है हमारा थर्टीन, भारत का सबसे विशाल पक्षी उद्यान जो है वो कहाँ पर है? ये भरतपुर में है और ये भरतपुर जो राजस्थान में पड़ता है। तो दोनों ऑप्शन में से कोई सा भी मिल सकता है। भरतपुर राजस्थान में एक जगह है जहाँ पर ये है, तो आपको अगर स्टेट वाइज ऑप्शन दिए जाएंगे तो वहाँ आपको राजस्थान मिलेगा, लेकिन आपको भरतपुर भी मिल सकता है, इसलिए मैंने आपको दोनों लिखे हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आता है गोविंद बल्लभ पंत संस्थान कहाँ पर है? ये है अल्मोड़ा उत्तराखंड में। अगला आता है विश्व का, देखिए पहले हमने भारत का पढ़ा था, अब हमें पढ़ना है विश्व का सबसे बड़ा चिड़ियाघर। ये क्रूज़र है नाम का, और ये मतलब क्रूज़र है इसका चिड़ियाघर का नाम, और ये दक्षिण अफ्रीका में है। सिक्सटीन में आता है विश्व में सबसे अधिक जंतु संग्रह वाला जंतु उद्यान, मतलब ऐसा उद्यान जिसमें सबसे ज़्यादा जंतु है, क्योंकि जंतु संग्रह का मतलब क्या होता है कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा एनिमल्स है। तो ऐसा कौन सा उद्यान है? वो है बर्लिन जूलॉजिकल गार्डन, ये जर्मनी में है। ओके, तो ये हमें जो हमारे संस्थान है, ये हमें सोलह संस्थानों के बारे में पढ़ना है अच्छे से। आप इनका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप इन्हें नोट डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है। आप दोनों में से कोई सा भी काम कर सकते हैं। इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हैं, जो प्रमुख पर्यावरण अधिनियम हुए हैं उनको हमें ध्यान रखना है कि ये कौन-कौन से वर्ष हुए हैं, क्योंकि ये काफ़ी बार पूछा गया है। और अभी जो जिस जिन्होंने उत्तराखंड टेट का पेपर दिया होगा वहाँ पे भी एक अधिनियम के बारे में पूछा था। इसलिए जो जो पर्यावरण से संबंधित अधिनियम है, देखिए खाली छः अधिनियम ही आपको याद करने हैं, इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा हमें पढ़ना भी नहीं है, जो हमारा बेफालतू उससे हमारा टाइम वेस्ट होता है। आप सिर्फ पढ़िए सिलेक्टेड चीज़ें। सिलेक्टेड चीज़ें पढ़ने से क्या होता है, कंपटीशन में हमारा सिलेक्शन भी जल्दी होता है। इधर उधर भागेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, ओके। अपना माइंड एक जगह ही फोकस करना है। तो देखिए पर्यावरण अधिनियम में जो हमारा फर्स्ट अधिनियम आता है ये है भारतीय वन अधिनियम। तो भारतीय वन अधिनियम इसका स्थापना वर्ष है, मतलब ये किस वर्ष में अधिनियम हुआ था, तो 1927 में हुआ था। सेकंड आता है वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम ये हुआ था 1972 में हुआ था। थर्ड आता है जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम। ये जो अधिनियम हुआ था ये हुआ था 1974 में हुआ था। अगला आता है वन संरक्षण अधिनियम हुआ था 1980 में। देखिए इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, वो भारतीय वन अधिनियम था और फोर्थ में जो हम पढ़ रहे हैं वो वन संरक्षण अधिनियम है, तो दोनों में अंतर है। उसके बाद आता है वायु प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम हुआ था 1981 में।
पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम हुआ था 1986 में। तो ज़्यादातर जो पूछे गए हैं वो 1972 और 1980 और 1986 ये तीन बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं एग्ज़ाम में। तो ज़रा मैंने आपको इन छः में से भी इंपॉर्टेंट बता दिया, बट I hope so आप छः के छः अच्छे से याद कर लेंगे। उसके बाद पढ़ते हैं कि भाई पर्यावरण से रिलेटेड जितने भी प्रमुख दिवस हैं, क्योंकि evs क्लास पढ़ रहे हैं तो भाई पर्यावरण से संबंधित कोई ना कोई दिवस पूछा ज़रूर जा सकता है। तो जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट दिवस होंगे वो सभी के सभी यहाँ पर हम कवर अप करेंगे। तो हमारा फर्स्ट जो दिवस है वो है पृथ्वी दिवस, और ये काफ़ी बार आपने देखा होगा एग्जाम में पूछा गया, ये मनाया जाता है 22 अप्रैल को। वन महोत्सव मनाया जाता है जुलाई के प्रथम सप्ताह में। तो वन महोत्सव का कोई दिन नहीं है, लेकिन इसको जुलाई के पहले वीक में ही मनाया जाता है। नेक्स्ट है विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई। काफ़ी बार evs के पेपर में विश्व जनसंख्या दिवस का क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ विश्व ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को। नेक्स्ट आता है विश्व मृदा दिवस। विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है 5 दिसंबर को। सिक्स्थ में आता है विश्व वन्यजीव दिवस जो मनाया जाता है 3 मार्च को। नेक्स्ट आता है विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को मनाया जाता है। उसके बाद आता है मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है 10 दिसंबर को। वन्यजीव जो सप्ताह है हमारा वो है 2 से 8 अक्टूबर। पहले जो था वो जुलाई के प्रथम सप्ताह में वो वन महोत्सव था, अब जो हम पढ़ रहे हैं वो है वन्यजीव सप्ताह जो कि 2 से 8 अक्टूबर में मनाया जाता है। टेंथ में आता है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। यह हमने जब अभी इससे पहले की वीडियो में जैव विविधता अभी समय के बारे में पढ़ा था तब मैंने आपको बताया था ना कि प्रतिवर्ष 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है उस सम्मेलन के उपलक्ष्य में, तो ध्यान रखना 22 मई को मनाया जाता है। एंड लास्ट विश्व पर्यावरण दिवस सभी को पता होगा, I hope so 5 जून को मनाया जाता है। तो देखिए इतने से ही आपको 11 दिवस के बारे में पढ़ना है, बिकॉज ये पर्यावरण से संबंधित दिवस है तो पूछे जा सकते हैं यहाँ से क्वेश्चन, ठीक है। आई होप सो आपको आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगेगी अगर आप इन्हें पढ़ेंगे तो। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो अपना फीडबैक ज़रूर देके जाइए और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बिकॉज सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। आपको रोज़ आपको evs की अच्छी अच्छी वीडियो जो कि नोट्स की तरह आपको मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।